हेलो फ्रेंड्स, मैं आपके दोस्त नायरा आज आपके लिए लेकर आई हूँ तोरई तोरई जो की सबसी का एक स्वरूप है, खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टिंग होती है लेकिन उससे भी ज्यादा अच्छी हमारे स्वास्ते के लिए होती है तोरई का सेवन करने वारे लोगों में पाया गया है कि वो कम बिमार पड़ते हैं खासी जुखाम जैसी बिमार्या उन्हें बहुत कम होती है तो आईए जानते हैं आज तोरई के कुछ और फायदों के बारे में विस्तार से तोरई के पत्तों का सेवन कर सकते हैं तोरई के पत्तों को पीस कर उसका ले एप दात खाज खुचली वाली जगा पर लगाई ऐसा करने से आपको उस परिशानी से राहत मिलेगी तोरई के पत्तों को बहुत फायदा देती है तोरई अगर आप भी मदूमे के रोगी हैं तो आपको अपना ब्लेट शुगर लेवल कंट्रोल में करना चाहिए जिसके लिए आप तोरी का इस्तिमाल कर सकते हैं तोरी का नियमित रूप से सेवन करने से शरीर के अंदर इंसुलिक की मात्रा बढ़ती है साथ ही साथ आप शुगर लेवल को भी कंट्रोल कर सकते हैं टिप नमबर त्री बाला को लंबा और काला बनाने के लिए आप तोरई का सेवन कर सकते हैं कहा जाता है वे लोग जो तोरई का सेवन नियमित रूप से करते हैं उनके बाल ज्यादा लंबे, घने और काले होते हैं अगर आप भी अपने बालों को काला और लंबा बनाना चाहते हैं तो आपको तोरई का सेवन करना चाहिए टिप नमबर पोर लीवर को सुरक्षित रखने के लिए भी आप तोरई का प्रियोग कर सकते हैं कहा जाता है कि तोरई के अंदर कई ऐसे गुण पाये जाते हैं जिनका सेवन करने से हमारा पेट साफ रहता है साथ ही साथ लीवर भी सुचालों रूप से कारे करता है टिप नमबर फाइब जॉइन डिस को ठीक करने के लिए आप तोरई का प्रियोग कर सकते हैं कहा जाता है कि जिस इनसान को पीलिया की बिमारी हो उसके नाक में दो से तीन बून तोरई के फूल का रज़ डाल दीजे ऐसा करने से उसे जॉइन डिस में आराम मिलेगा लेकिन मेरा ये मानना है कि आप इस नुश्के को असमाने से पहले एक बाद डॉक्टर की सरह जरूर ले ले तो फ्रेंड्स ये थे तोरई के फाइदे इनका लाग उठाईए और अपने व्यूस को हमाई साथ शेयर करिये मेरी ब्यूटी और हेल्स से रिलेटीड वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सबस्क्राइब कीजे तब तब मैं आपकी दोस्तनायरा आपसे इजादत लेती हूँ